सर्सों का साग और मकेई की रोटी सर्दियों की सोगात होती है माशाला देखें ये मकेई की रोटी बन रही है आज और इसके साथ सर्सों का साग बनाया हुआ है और जिस इसने खाना है वो भी आजाए असलाम अलेकूम कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ आप सब खेरिये से होंगे अलहम्दलिल्ला हम भी बिल्कुल खेरिये से हैं जी तो टाइम है सुबह का और अभी मैंने दर्वादा थोड़ा सा खोला था मैंने आप लोगे दिखाया है देखें बाहर कितनी सर्दी है और मैं इदर गैलरी में ही जो है ना नास्ता बना रही हूं बच्चों के लिए बच्चे तो अभी सोय हुए है मतलब सोय तो नहीं हुए जाग रहे हैं मेरा बड़ा बेटा कुलाने पाक पढ़ रहा है तो मैंने सोचा मैं जल्दी से नास्ता बना लूँ मैं भी नमाज बढ़के कुलाने पाक बढ़के फिर नास्ता बनाने लगी थी तो अभी मैं नसा बना रही हूँ तो मैं जल्दी से रोटी बना लेती हूँ फिर उसके बाद मैं बच्चों को बुलाओंगी पास तिन देर में इदर गैल्टी जो है न इसमें भी आग से भी होता न वो भी हो जाता है तो अभी मैं खाना शाना बना लिया है बच्चों ने खा लिया है मैं उदर से फ्री होके इदर वाले सेन में आ चुकी हूँ तो अभी मैंने सेन की सफाई भी कर ली है इदर चाडू दिया है देखे तो मैंने बच्चों को जो है न पढ़ने के लिए बिठा दिया है देखें अभी या फात्मा अपना होवर कर रही है तो रहान ले खेल रहा है देखें अभी धूब जो हैना बिलकुल भी नहीं निकल रही तो आज हम ज़रा आए हुए थे इधर मेरी की तबीया ठीक नहीं थी इधर आए थे अमी का पता करने के लिए तो फिर जब हम आए तो मैंने का चले मैं खाना बना देती हूँ तो अमी कहने लगे कि मनीब के बाबा जो हना मकई की रोटी शौक से खाते हैं तो अमी जो हना मकई की रोटी बनाने लगी यह देखें इधर हमी रोटी बना रही है तो आप लों को पता है कि सर्दि यह देखें इतर यह आटा जो ना फिल गरम पानी के साथ हमी ने गूंद के रखा हुआ है तो यह रोटी टूट गई थी कोई बात नहीं तोड़के ही खानी है कौन सा ऐसे खा लेनी है तो इसकी रोटी जो होती ना वक्सरों काद टूट जाती होती है यह देखें यह वाली सा के रोटी का तला जाता है अब नमक डाला हो गए ना तो इसको अच्छा लगता है बगरा है कि यह पोथा है ममा जैसे बचे कहते हैं पराठे को तो अभी हम लोग इदर खाना खा रहे थे अमी बना रही थी और हम लोग बैठके इदर ना साथ साथ जो है ना खाने लग गए कि इदर पापा जी भी बैठे खाना खा रहे हैं और अमी बना रही है इदर मनीव के बापा भी बैठे खाना खा रहे हैं तो हम आगे थे फिर घर शाम को तो मेरा भाई शॉपिंग करने के लिए आवा था वो शॉपिंग करके आया तो अपने लिए कपड़े लेके आया था तो हम यहां पे वो देख रहे थे यह देखें बहुत प्यारा स्टफ है इसका ग्रेस वालों का है जो ग्रेस सुटिंग वाले होते हैं न एक इसका ब्लैक कलर का सुट है और एक यह ग्रेस से कलर का है और बहुत प्यारा स्टफ था इसका यह देखें, ग्रेस सूटिंग वाला जो कमपनी होती है ना, यह उस कमपनी का सूट है, बहुत प्यारे लग रहे थे, तो इधर मैं भाई के लिए चाय बना रही थी, वो बस थोड़ी देर के लिए आया था, हमारे साथ ही इधर आ गया था, तो मैंने एक ही कप चाय बनाना थ इसलिए मैंने इधर बॉल के अंदर ही थोड़ा सा दूड़ डाल के ना, इसी के अंदर एक कप चाय बनाने लगी थी, क्योंकि हम लोगों ने बना के पहले पी ली थी, इसलिए, यह देखें, किचन मैं शाम को साफ कर लेती होती हूं, अच्छी तरह, यह किचन के मैंने सफ मुकेई की रोटी का हूंगा, वो भी मुकेई की रोटी का बहुत शौकीन है, बड़े शौक से खाते हैं सारे, मेरे बापा जी और भाई बहुत शौक से खाते हैं मुकेई की रोटी, भाई भी खाना शौना खाके अपने मलतब चले गए थे, घर चले गए थे, तो यही थे मेरा आज के व्लोग मिलेंगे कर लिखने व्लोग के साथ अल्ला हाफीज